आंगनबाड़ी सेविका सहायिका तथा मिनी बहनों का आज के आंगनबाड़ी वीडियो में स्वागत है। तो बहनों, आज हम बात करेंगे पंजी नंबर छः की, जिसको आप लोग टीकाकरण या फिर V H N D register के नाम से जानते हैं। बहनों, इससे पहले हमने वजन रजिस्टर, गर्भावस्था एवं प्रसव रजिस्टर के ऊपर वीडियो बनाया है। अब आगे हम आज टीकाकरण रजिस्टर के बारे में बताएंगे। फिर इसी तरीके से जितने आपके ग्यारह रजिस्टर हैं उनको कैसे भरना है, कैसे फीडिंग करना है, जिन बहनों को अच्छे से समझ नहीं आ रहा है तो वह लोग आज की वीडियो पूरी ज़रूर देखेंगी और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो बहनों, जैसे ही आप टीकाकरण रजिस्टर खोलेंगी, आपको सबसे पहला जो खुलेगा यहाँ पे खंड एक आपको दिखेगा जिसमें लिखा रहेगा टीकाकरण रिकॉर्ड। जी हाँ, अब यहाँ पे हम बता दें आपको, सबसे पहले टीकाकरण रिकॉर्ड में है क्रमांक, उसके बाद है परिवार संख्या, फिर है परिवार में क्रम संख्या। अब यहाँ पे जो है कि शिशु का नाम तथा माता पिता का नाम एवं फ़ोन नंबर आपको यहाँ पे लिखने के लिए दिया जाएगा। जी हाँ, अब उसके बाद हम आपको एक तरफ से सभी चीज़ें बताते चलेंगे। क्रमांक में आपको गिनती डालनी है कि कितने बच्चों का आप यहाँ पे टीकाकरण रिकॉर्ड बना रहे हैं। फिर उस बच्चे, जो बच्चा है उसके जो परिवार संख्या है वह कहाँ से आपको मिलेगी, यह भी हम आपको बता दें कि आपको सर्वे रजिस्टर से ही मिलने वाला है। सर्वे रजिस्टर से आप परिवार संख्या लिख लेंगे। यहाँ तक कि परिवार में बहनों जो क्रम संख्या है वह भी आप सर्वे रजिस्टर से लिख लेंगे। यहाँ पे आप इसके बाद हम बढ़ेंगे बहनों की शिशु का नाम, आपको जिस भी बच्चे का टीकाकरण रिकॉर्ड आपको बनाना है तो यहाँ पे उस शिशु का नाम रहेगा। क्योंकि यह कॉलम थोड़ा सा चौड़ा रहता है, ब्रैकेट चौड़ा रहता है, इसलिए इसमें उस बच्चे का नाम बालक या बालिका जो भी हो तथा उस, उसके नाम के साथ साथ माता पिता का नाम और मोबाइल नंबर भी आपको यहीं पे लिख देना है। वह बालक है या बालिका, उसके लिए यहाँ पे कॉलम है जिस पे आपको लिखना है। बच्चे की डेट ऑफ बर्थ भी आपको लिख देनी है तथा इस पंजी में जिस दिन उस बच्चे का नाम आपको दर्ज करेंगे या रजिस्ट्रेशन करेंगे, पंजीकरण करेंगे, जो भी आप बोल लीजिए, जिस दिन रजिस्टर में उस दिन की डेट आपको लिखनी है कि जी हाँ भैया, इस दिन हमारे द्वारा इस बच्चे का पंजीकरण किया गया। यह तो हुई नॉर्मल जानकारी। अब यहाँ पे बहनों कुछ चीज़ें और हम आपको दिखा देते हैं, जैसे कि जन्म के समय पोलियो की खुराक। जन्म के समय क्या बच्चे को पोलियो की खुराक मिली है कि नहीं, उस चीज़ को भरने के लिए भी यहाँ पे कॉलम है।
फिर उस बच्चे को हेपेटाइटिस बी का टीका लगा है कि नहीं, यह चीज़ यहाँ पे है। बीसीजी का टीका उस बालक या बालिका को लगा है कि नहीं, वह चीज़ यहाँ पे है। डीपीटी वन जो है उसका टीका है। फिर हेपेटाइटिस बी वन जो होता है उसका यहाँ पे। अब हम बता दें बहनों कि hepatitis zero, hepatitis B one, hepatitis B two, इसी तरीके से D P T one, D P T two इत्यादि ये क्या होते हैं कि ये टीकों के नाम होते हैं, जो कि जब भी बालक को लगा होगा वह चीज़ आपको यहाँ पे फीडिंग करनी है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं बहनों, पोलियो के टीका के लिए भी कॉलम है आपको भरने के लिए। फिर D P T two, hepatitis B two, polio two, मतलब कि आपको अच्छे से पता है साल में दो बार पोलियो की खुराक पिलाई जाती है हर छः छः महीने में, तो इसीलिए इसके भी यहाँ पे दो कॉलम हैं। D P T three, hepatitis B three, खसरा वन, खसरे का जब टीका लगेगा तो हम बता दें विटामिन ई की जब भी पहली खुराक आप पिलाएंगे बच्चे को, वह चीज़ भी यहाँ पे रहती है। एक में आपको डेट डालना है और दूसरे में कि हाँ या ना का ऑप्शन रहता है कि आपके द्वारा पहली खुराक यह बच्चा पिया है कि नहीं पिया है। डीपीटी बूस्टर का टीका लगा है कि नहीं और खसरा टू का टीका लगा है कि नहीं, इसका कॉलम यहाँ पे है। अब लास्ट जो कॉलम है बहनों, इस पहले वाले जैसे ही आप पन्ना खोलते हैं तो ये रजिस्टर में अभी तक इतनी चीज़ें भरी जाती हैं। इसमें लास्ट में है कि एक वर्ष की आयु पूर्ण होने की तिथि यहाँ पे आपको लिखनी है। जो ऊपर का यह कॉलम, इसमें जब भी बच्चा एक साल का हो जाएगा तो वह डेट आपको लिखनी है। पूर्ण टीकाकरण उसका हुआ है कि नहीं हुआ है, यह नीचे वाले इस कॉलम में लिखेंगे। मतलब ऊपर वाले पंक्ति में आपको वह डेट लिखनी है जिस दिन बच्चा एक साल का हो जाएगा, और नीचे वाले कॉलम में आपको पूर्ण टीकाकरण लगा है कि नहीं, तो हाँ और ना का जवाब करके आपको यहाँ पे लिख देना है। तो यह तो हुआ रज-, पहला पन्ना जो आप बहनों खोलती हैं टीकाकरण रजिस्टर का। अब इसके बाद जस्ट जब दूसरे फॉर्म में आपको भरना है खंड दो की, मतलब अगर हम बात करें तो इसको भी हम जूम करके आपको दिखा देते हैं कि टीकाकरण रजिस्टर के खंड दो में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बहनों को कौन-कौन सी चीज़ें भरनी हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्राम स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस V H V H N D, यहाँ पे आपको यह चीज़ दिख, दिख गया है। यहाँ पे विलेज हेल्थ न्यूट्रिशन डे है, तो इस चीज़ के बारे में भी हम यहाँ देखेंगे। स्वास्थ्य एवं पोषण, पहला पॉइंट देखिएगा, स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस का आयोजन निर्धारित तिथि पे हुआ है कि नहीं, तो इसमें हाँ और ना का ऑप्शन रहेगा, आपको भरना है। स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस का आयोजन उसकी वास्तविक तिथि, अगर निर्धारित तिथि पे नहीं हुआ है तो जो भी वास्तविक तिथि यहाँ पे आपको डेट डालना है बहनों, हम बता दें हाँ ना वाले ऑप्शन में पहले से हाँ और नहीं दिया रहेगा, आपको सिर्फ टिक करना है। पर जिनमें टिक करने के लिए नहीं है, सीधा सीधा कॉलम है, तो उसमें आपको भरने वाला सिस्टम रहेगा। जैसे यहाँ पे तिथि निर्धारित वाली दी हुई है, वास्तविक तिथि या निर्धारित तिथि जब भी हुई है तो वह डेट आपको लिख देना है।
स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस के दौरान आंगनबाड़ी कार्यकर्ता उपस्थित थी कि नहीं, तो अगर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता भी उपस्थित थी आपको हाँ में इस तरीके से टिक कर देना है। स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस के दौरान पर्यवेक्षक उपस्थित थी नहीं, मतलब आपकी जो सुपरवाइजर मैडम है टीकाकरण के दिन उपस्थित थी कि नहीं, इसमें भी आपको हाँ ना का ऑप्शन दे दिया जाएगा। स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस के दौरान आशा कार्यकर्ता उपस्थित थी कि नहीं, तो उपस्थित थी तो आपको हाँ पे टिक करना है, उपस्थित नहीं थी तो आपको नहीं पे टिक कर देना है। स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस के दौरान एएनएम या फिर एमपीडब्ल्यू में कोई उपस्थित था कि नहीं, तो हाँ ना का ऑप्शन यहाँ पे भी है। और अगर हाँ इन दोनों में कोई भी, मतलब कि एएनएम या एमपीडब्ल्यू में कोई भी उपस्थित हो तो आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है एएनएम एमपीडब्ल्यू का नाम दर्ज करें, मतलब वो अगर उपस्थित थे तो यहाँ पे उनका नाम भी आपको दर्ज करने के लिए मिल जाएगा। सामूहिक स्वास्थ्य एवं पोषण शिक्षा संबंधी सत्र का आयोजन किया गया है क्या? अगर इस चीज़ का आयोजन किया गया है इस सत्र का तो आप हाँ पे टिक करेंगे, वरना नहीं पे टिक करेंगे। और निम्नलिखित में से कौन-कौन उपस्थित था, यहाँ पे उपस्थिति के लिए भी दिया गया है, और कौन उपस्थित था, कितनी संख्या में, वह संख्या आपको यहाँ पे डालनी है। जैसे कि गर्भवती महिलाएं लिखा है कि क्या गर्भवती महिलाएं उपस्थित थीं, तो आपको यहाँ पे कितनी संख्या में थी, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, जो भी आप वहाँ पे लिखेंगे। कितनी धात्री माताएं बहनें उपस्थित थी, दो, चार, छः, आठ, जो भी, तो आप जितनी उपस्थित हो लिखेंगे। छः माह से बारह वर्ष के कितने बच्चों की माताएं, छः माह से बारह माह के बच्चों की माताएं यहाँ पे कितनी थी उपस्थित संख्या में। एक वर्ष से ज़्यादा उम्र के बच्चों की माताएं यहाँ पे लिखेंगे। बच्चों के पिता अगर आए हुए हैं तो उनकी भी संख्या यहाँ पे रहेगी, दादी नानी की भी संख्या यहाँ पे रहेगी। और किन किन विषयों पे चर्चा हुई इसके लिए प्रॉपर ये तीन तीन कॉलम रहते हैं, तो वह चीज़ आपको यहाँ पे फीड कर देना है। क्या कोई प्रदर्शन किया गया, किन किन विषयों पे प्रदर्शन किया गया, तो वह चीज़ में भी आपको हाँ ना का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। घर ले जाने हेतु राशन वितरण किया गया, अगर हाँ तो आप हाँ पे क्लिक करेंगे। बच्चों का टीकाकरण हुआ, अगर हुआ तो आप हाँ पे टिक कर दीजिएगा, नहीं हुआ तो नहीं पे टिक करना है। विटामिन ए की खुराक पिलाई गई, अब जाहिर सी बात है अगर टीकाकरण हुआ है, बच्चों को विटामिन ए की खुराक पिलाई गई है अगर, तो आपको हाँ पे टिक कर देना है। गर्भवती महिलाओं की प्रसव पूर्व जांच हुई है कि नहीं, इस चीज़ का भी यहाँ पे आपको अच्छे से पता है। जो दो तीन जांचें होती हैं प्रसव पूर्व आंगनबाड़ी केंद्रों में टीकाकरण के दौरान, तो वह चीज़ें हुई हैं कि नहीं, तो हाँ ना पे आपको टिक करना है। बच्चों का वजन लिया गया है कि नहीं लिया गया है, इस पे भी आपको हाँ ना का ऑप्शन मिल जाएगा। निम्नलिखित की शेष सूची बनाई गई है, यहाँ पे शेष सूची के बारे में भी बताया गया है। तो अगर टीकाकरण की शेष सूची है तो आपको हाँ में टिक करना है, विटामिन ए की भी है तो हाँ में टिक करना है, प्रसव पूर्व की है तो हाँ में टिक करना है, और नहीं हुई है तो नहीं पे आप टिक कर सकते हैं।
अब यहाँ पे देखिए, हम यहाँ पे उन बच्चों की संख्या के बारे में बात करेंगे जिनको इस तरीके के टीके लगे हुए हैं। टीकाकरण के लिए शेष बच्चे तथा जिन्हें टीका लगा उन बच्चों की संख्या आपको यहाँ पे लिखनी है। आपको अच्छे से पता है कि यहाँ पे देखिए पूरे टीकाकरण के नाम दिए गए हैं, बीसीजी, डीपीटी, हेपेटाइटिस, पोलियो, खसरा, जो भी हैं जितने। अब इधर लिखा है कि टीकाकरण के लिए बच्चों की संख्या, मतलब इतने बच्चों को टीकाकरण लगना था, टीकाकरण के लिए ये बच्चों की संख्या है। अब जिन्हें टीका लगा उन बच्चों की संख्या, मतलब लगना तो इतनों को था, लेकिन इनमें से जितने बच्चे आए हैं कितने बच्चों को टीका लगा है वह चीज़ आपको यहाँ पे लिखनी है। टीकाकरण के लिए बच्चों की संख्या यहाँ पे है, टीका जिन्हें टीका लगा उन बच्चों की संख्या आपको यहाँ पे लिखनी है। अब यहाँ पे पता है कौन सी चीज़ बहनों समझ में आएगी। अगर मान लीजिए हम उदाहरण के तौर पे कि टीकाकरण के लिए बच्चों की संख्या दस है, लेकिन टीका जिन टीका जिन बच्चों को लगा उनकी संख्या मान लीजिए यहाँ पे आठ बच्चों को लगा, मतलब कितने बच गए, दो बच्चे बच गए, वो कि ऑलरेडी समझ में आ जाता है। पंद्रह बच्चों को टीका लग, टीका लगना था, दस बच्चों को लगा, मतलब पाँच बच्चे अभी भी शेष में हैं। अब यहाँ पे कुछ और कॉलम भी हैं बहनों, जैसे कि ग्राम प्रमुख, पंचायत सदस्य, ग्राम स्वास्थ्य पोषण एवं स्वास्थ्य समिति के सदस्यों के नाम जो उपस्थित थे, मतलब ग्राम प्रमुख अगर उपस्थित रहे हों, कोई भी पंचायत का सदस्य उपस्थित रहा हो, ग्राम स्वास्थ्य पोषण स्वच्छता समिति का कोई भी सदस्य अगर उपस्थित रहा हो टीकाकरण के दौरान, जो कि हालांकि रहते ही हैं, यहाँ तक कि कहीं-कहीं पे उप सरपंच या पंच लोग भी आ जाते हैं टीकाकरण में, उपस्थिति रहती है उनकी। तो अगर ऐसे कोई सदस्य लोग हैं तो पाँच से दस कॉलम यहाँ पे रहते हैं उनके नाम भरने के लिए जितने लोग भी आए हों। अगले स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस की निर्धारित तिथि, मतलब स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस अगली बार कब है, किस डेट में है, वह डेट आपको यहाँ पे लिख देनी है। अब आगामी स्वास्थ्य पोषण दिवस हेतु बनाई गई सूची, मतलब टीकाकरण में कितने बच्चों को टीकाकरण लगना है, यह सूची बनाई गई है, तो आपको हाँ में टिक करना है। कितने बच्चों को विटामिन ई पिलाया जाएगा, पिलाना है आगे अगले टीकाकरण में, तो यह भी आप हाँ में यहाँ टिक करेंगे। प्रसव पूर्व जांच की से सूची बनाई गई है तो हाँ में टिक करना है, नहीं बनाई गई है तो नहीं में टिक कर देंगे। तो तो यह इतने टोटल कॉलम है बहनों, आप देख सकती हैं हर कॉलम में कोई भी अलग चीज़ें नहीं हैं। कितनों बच्चों को टीका लगा, कितने बच्चों को लगना था, वह पूरी की पूरी संख्या आपको इन दो पन्नों में आपको मिल जाएगी कि किस तरीके से भरना है। अगर हम सबसे लास्ट में इसकी बात करें जिसमें लिखा है वर्ष 2012 से 2017 के लिए कैलेंडर, तो अब यह चीज़ अपडेट हो चुका है बहनों। अब अपडेट होने से मतलब है जब आप नया रजिस्टर लेंगी तो वहाँ पे लिखा रहेगा वर्ष वर्ष 2017 से 2025 तक का कैलेंडर। जी हाँ, 2023 भी हो सकता है या फिर 2025 भी हो जा सकता है, तब तक के लिए कैलेंडर रहता है। और उसमें आप पहले से, अब यहाँ पे आप कहेंगे कि ये छोटी-छोटी बिंदी आपको भी दिख रही होंगी इन कैलेंडरों में, इसका मतलब हम आपको समझा देते हैं। ये देखिए छोटी-छोटी बिंदी हर माह के हर वर्ष के कैलेंडरों में यहाँ पे दिखी हुई है। तो यह एक प्रकार से डिनोट करने के लिए है, जैसे कि आपके पास जब यह कैलेंडर रहेगा उस रजिस्टर में, तो आप वहाँ पे इस तरीके से मार्किंग कर सकती हैं कि अगले महीने में किस तारीख को टीकाकरण है। तो आपको जब रजिस्टर भरती हैं तो यह चीज़ भी आपको हमेशा याद रहनी चाहिए कि किस महीने में जब अगला टीकाकरण है तो उस दिन के हम मार्किंग किए रहेंगे अपनी अगली तैयारी और रजिस्टर को फीडिंग करने के लिए। तो बहनों यह था टीकाकरण रजिस्टर, जिसमें कुछ भी खास या मुख्य ऐसा नहीं था, आप लोगों के द्वारा हमेशा भरा जाता है, लेकिन गलती मत करिएगा। और अगला जो रजिस्टर है, पंजी नंबर है, किस पंजी नंबर का हम वीडियो बनाएं, इसके लिए आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इसी के साथ बहनों हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को आप लोग प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जो भाई बहन चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और कमेंट करके आपके जो भी सवाल हैं आप बता सकती हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा WhatsApp group, WhatsApp status, Anganwadi group में भी आप शेयर कर सकते हैं। तो बहनों इसी के साथ हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।